आ, तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट मैंने अपने आईलिड से स्टार्ट किया है। सो यहाँ पर मैंने कर्मा का सॉरी Kryolan का derma पैलेट यूज़ किया है एंड फुल फेस पर भी मैं इसको अप्लाई कर रही हूँ। ब्रश से ही मैं अप्लाई कर रही हूँ। Then मैं वेट Beauty blender से आ, उसको अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। यहाँ पर मैंने वेट Beauty blender का यूज़ किया है और उसके बाद फिर मैंने थोड़ा सा फाउंडेशन भी लिया था, बहुत ही कम क्वांटिटी में लिया था, ओनली वन ड्रॉप। सो यहाँ पर मैंने दो फाउंडेशन मिक्स किए, एक मैक का फाउंडेशन है and other is L.a girl proarte वाला जो फाउंडेशन है वो है। uh, इसको भी ब्लेंड कर लूँगी साथ में ही। फिर मैंने लिया है स्विस ब्यूटी का कंसीलर और अंडर आइज़ के नीचे bridge of the nose, forehead पर, क्यूपिड बो पर मैंने इसको अप्लाई कर लिया है। Then इसको भी Beauty blender से ब्लेंड कर लूँगी इस तरह से। के ब्यूटी का यहाँ पर बनाना पाउडर लिया है मैंने, इससे मैं अंडर आइज़ पर और आई लिड्स पर बेकिंग करूँगी और जहाँ पे भी क्रीजेज आती है वहाँ पर भी बेकिंग कर लेंगे। Then मैंने यहाँ पर Cuffsn lashes का ब्राउन्जर लिया है। सो यहाँ पर मैं कट दे रही हूँ, जो भी जॉ लाइन के पास दूँगी, चीक्स पे दूँगी, हॉलो ऑफ the cheeks पर। सो अच्छे से शार्प सा कॉन्टोरिंग किया है इमेज में मैम Deepika मैम ने। Then उसी को उसी ब्राउन्जर को मैंने लिया है और उसी से मैंने पूरे लिड्स पर ब्राउन आई शेडो को लगाया है। Then मैं अपने लोअर लैश लाइन पे भी सेम ही ब्राउन कलर को ही लगा रही हूँ। उसके बाद मैंने ये आई मैजिक का पैलेट लिया है एंड इसमें से मैं ये मेटालिक आई शेडो ले रही हूँ एंड इसके अंदर मैंने ड्यूरा लाइन को मिक्स करके लाइनर फॉर्म में क्रिएट किया है। सो, इसी से मैं लाइनर ड्रॉ कर रही हूँ। ये मैंने अपनी प्रीवियस वीडियो में भी किया था ऐसा। और और इस वीडियो में भी कुछ इसी तरह का काफ़ी थिक सा लाइनर ड्रॉ हुआ हुआ है ब्लू कलर के साथ ही। सो, मैं उसी को रिक्रिएट करने की कोशिश कर रही हूँ। मैं ये नहीं कहती कि मैं Deepika मैम जैसी बिल्कुल बिल्कुल ही वैसी लगूंगी, नहीं, बट हाँ उनका जैसा मैंने ये लुक क्रिएट करने का ट्राई किया है। सो काफ़ी हद तक मुझे लगता है कि मैंने अच्छा किया भी है। सो आप लोग मुझे कमेंट में बताना प्लीज़ आप लोगों को ये makeup ट्यूटोरियल कैसा लगा। उसके बाद मुझे सेटिस्फेक्शन नहीं हुई थी, सो मैंने यहाँ पर ब्लू कलर का आईलाइनर लिया है। Then उसके ऊपर मैंने फिर से थोड़ा सा थिक उसे आ, किया है, उसी के ऊपर मैंने ड्रॉ किया है।
उसके बाद मैंने बड़ा ही लाइट सा ब्लश रखा है क्योंकि जो इमेज में दिख रहा है वहाँ पर बहुत ही बहुत ही कम ब्लश है। सो, मैंने भी सिर्फ पीच सा कलर लिया है, देन उसको हल्का सा सिर्फ टॉप ऑफ द चीक्स है उस पर अप्लाई किया है। नेक्स्ट मैंने थोड़ा सा आई शेडो लिया है, बिल्कुल नेवी ब्लू वाला जो कलर होता है, रॉयल ब्लू कह सकते हो आप उसे, तो मैंने वो कलर लिया है एंड उसको मैंने थोड़ा सा आईलाइनर पर टॉप अप किया है। देन मैंने स्विस ब्यूटी का लिप लाइनर लिया है, लिप को लाइन करूँगी। देन मैंने एक न्यूड सा शेड लिया है, बहुत ही न्यूड, क्योंकि इमेज में जो दिखाया गया है वहाँ पे बहुत ही न्यूड सा शेड है, काइंड ऑफ ब्राउन और ऑरेंज के बीच का। सो, मैंने यहाँ पे मिस क्लेयर का लिप क्रीम यूज़ किया है।
उसके बाद मैंने मेबलिन का मस्कारा लिया है and upper lash upper lash को और लोअर लैश को अच्छे से कोट कर लिया है। उसके बाद आप लोगों को डिफरेंस दिख जा दिख रहा है। आ, बहुत अच्छे से वॉल्यूम दे दिया है। उसके बाद मैंने ये वैक्स लिया है, ब्रो वैक्स ब्लू हेवन का, और इसी से मैं आईब्रोज़ को सेट कर रही हूँ। थोड़ा सा आईब्रोज़ को बुशी बना रही हूँ बिकॉज़ इमेज में अगर आईब्रोज़ पे जूम करके देखा जाए तो आईब्रोज़ बहुत ही नेचुरल और बुशी रखी गई है। सो मैं भी वही करने की कोशिश कर रही हूँ। देन मैंने Highlighter लिया है एंड Highlighter को मैंने बिल, बिल्कुल अपने चीक बोन्स पर ही लगाया है, बिल्कुल आ, बिल्कुल थोड़ा सा लगाया है, बहुत ही कम क्वांटिटी में, आ, क्योंकि उनके जो पिक्च उनका जो पिक्चर है उसमें भी इतना विजिबल नहीं है, बहुत ही लेस अमाउंट में Highlighter विजिबल है एंड वो भी इनके हाई पॉइंट्स पर ही विजिबल है। तो मैंने सिर्फ थोड़ा सा यहाँ पे फोरहेड के पास लगाया है एंड अपने जो चीक बोन है सिर्फ वहाँ पर लगाया है, जिससे कि एक लिफ्टेड लुक भी आ रहा था, बहुत ही अच्छा लग रहा था।
उसके बाद मैंने यहाँ पर ओसिस प्लस का वैक्स वैक्स लिया है हेयर के लिए, हेयर वैक्स है ये। सो uh, इसको मैं इस तरह से कॉम्ब पर लगाऊंगी और देन जो भी ये पीछे के हेयर जो निकले हुए हैं और आगे जो ये थोड़ा सा हेयर जो बाहर आ रहे हैं ना, इसको मैं सेट कर लूँगी इसकी हेल्प से। एंड बेसिक सा हेयर बन बनाया है जैसा कि इमेज में बना हुआ है। सो uh, so ये है मेरा आज का all over look. I hope कि आप लोगों को अच्छा लगा होगा। ऑल्सो uh, काफ़ी काफ़ी हद तक मैंने जो रिक्रिएट कर पाई हूँ आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आई है so please to like share and subscribe to my channel. Guys please अगर वीडियो अच्छी लगती है तो एक लाइक तो बनता है। ऑल्सो नोटिफिकेशन बेल पे भी प्रेस कर देना। uh, तब तक के लिए till then bye bye, take care all of you guys.